स्वागतम, वेलकम। मैं निधि शिमाली आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने 9 सितंबर शनिवार का दैनिक राशिफल लेकर उपस्थित हुई हूँ और gayatri mantra के उच्चारण मात्र से मस्तिष्क में नकारात्मक विचारों का विनाश हो जाता है और हमारे अंदर एक नई एनर्जी का प्रवाह होता है। हम हमेशा gayatri mantra का जाप करने से हमारे अंदर सकारात्मक विचारों के साथ साथ हमारा मानसिक विकास, बौद्धिक विकास, आध्यात्मिक विकास और स्मरण शक्ति बढ़ती है। नियमित रूप से gayatri mantra का उच्चारण करने से मन की एकाग्रता बढ़ती है, इसीलिए सभी मंत्रों का महामंत्र इसे कहा जाता है। gayatri mantra को सबसे पहले प्राचीन वेद ऋग्वेद में लिया गया है और gayatri mantra का प्रयोग सभी भजनों में किया जाता है। gayatri mantra को वेद ग्रंथ की माता के नाम से भी जाना जाता है। यह हिंदू धर्म का सबसे उत्तम मंत्र माना जाता है, इसीलिए नियमित रूप से दो, तीन, पाँच या सात या ग्यारह बार आपको रोजाना प्रातःकाल उठते ही gayatri mantra का जाप करना चाहिए। ये मानसिक जाप भी हो सकता है, इसके लिए सामने बैठकर पूजा कक्ष में करने की आवश्यकता नहीं है। इससे आपके चारों तरफ एक पॉजिटिव ऑरा बनेगा और वो दिन आपके लिए बहुत ही अच्छा जाएगा। ऐसी ही जानकारियों के लिए आप मेरे चैनल पर बने रहिए। अगर आप नए व्यूअर हैं तो मेरे चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर ऑल दबाइए। अगर ये जानकारियाँ अच्छी लगी तो इन्हें लाइक और शेयर भी कीजिए। बढ़ते हैं आगे और जान लेते हैं आज का यानी 9 सितंबर शनिवार का दैनिक राशिफल। सबसे पहले बात करते हैं पंचांग की। तो भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की दशमी तिथि आज है, जो कि शाम सात बजकर अठारह मिनट तक रहने वाली है। उसके बाद में एकादशी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। आर्द्रा नक्षत्र भी आज के दिन आ रहा है, जो कि दोपहर बार दो बजकर चौबीस मिनट तक रहेगा। उसके बाद पुनर्वसु नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। चंद्रमा आज मिथुन राशि में गोचर भ्रमण करेंगे। मुदगर योग आज के दिन बन रहा है। शुभ समय जिसे हम गुलिक काल के नाम से जानते हैं, उसका टाइम पीरियड सुबह छह बजे से लेकर सात बजकर तीस मिनट तक रहेगा। वहीं राहु काल का समय सुबह नौ बजे से लेकर दस बजकर तीस मिनट तक रहेगा। दिशा शूल आज पूर्व दिशा में रहेगा। यदि इस दिशा में यात्रा करना आवश्यक हो तो उड़द खाकर आप इस दिशा में यात्रा कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं आगे और जान लेते हैं आज का यानी शनिवार का दैनिक राशिफल। चूंकि शनिवार का दिन है इसीलिए उपाय भी शनि से संबंधित होंगे। तो आज मैं आपको शनिवार से संबंधित कुछ विशेष उपाय बताने वाली हूँ, जिसे आपको अपनी राशि के अनुसार जरूर करना है। और यदि आप अपनी पर्सनल जन्म पत्रिका के माध्यम से अपने जीवन से संबंधित कुछ प्रश्नों के उत्तर प्राप्त करना चाहते हैं, भविष्य की जिज्ञासाओं को शांत करना चाहते हैं, जन्म कुंडली में ग्रहों की स्थिति के बारे में जानना चाहते हैं, तो आप टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट और पर्सनल मीट के माध्यम से मुझसे जुड़ सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए स्क्रीन पे दिए गए नंबरों पर कॉल या व्हाट्सएप करें या फिर मेरी वेबसाइट पंडित एन एम शिमाली डॉट कॉम पर जाकर भी अपना अपॉइंटमेंट बुक करवा सकते हैं।